झारखंड में मौसम का मिजाज बदलने से राहत। Jharkhand Weather, झारखंड में मौसम का मिजाज बदलने से लोगों को थोड़ी राहत मिली है। यह मिजाज शनिवार की शाम चार बजे से ही बदला हुआ है। इस बीच कहीं कहीं पर बूंदाबांदी भी हुई है। इससे लोगों को राहत भी मिली है। दूसरे दिन रविवार की बात करें तो हवाएँ चलने से उमस वाली गर्मी से कुछ हद तक राहत मिल रही है। चिलचिलाती गर्मी से झारखंड के लोग उफ करने लगे हैं। अब वे कुछ राहत चाहते हैं। झारखंड का तापमान भले ही कम है, लेकिन उमस वाली गर्मी का प्रकोप ज़्यादा होने से लोगों को ज़्यादा परेशानी हो रही है। दो दिनों में मानसून आने के आसार। अगले दो दिनों के भीतर ही मानसून के झारखंड में प्रवेश करने के आसार बने हुए हैं। इसकी घोषणा मौसम विभाग की ओर से 10 दिनों पूर्व ही कर दी गई थी। वेदर अपडेट, आईएमडी की चेतावनी, 11 जगहों पर हीटवेव और बहुत तेज बारिश का सबसे बड़ा अलर्ट। आईएमडी की वेबसाइट के मुताबिक 17 जून 2024 को देश के कई हिस्सों में प्रचंड गर्मी पड़ेगी। कुल सात जगहों पर हीटवेव और चार जगहों पर बहुत ज़्यादा तेज बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। देखिए कि आपके शहर में मौसम कैसा रहेगा। भीषण गर्मी हीटवेव से लोग पहले ही परेशान हैं। देश के ज़्यादातर हिस्सों में तापमान 46 डिग्री सेल्सियस से 50 डिग्री सेल्सियस के बीच है। इस बीच आज पश्चिम उत्तर प्रदेश, पूर्व Uttar Pradesh, Bihar, Delhi NCR, Delhi NCR weather update, Haryana, Jharkhand, Chandigarh और पंजाब में हीटवेव का रेड अलर्ट रेड अलर्ट जारी किया गया है। Jharkhand Weather, मानसून से पहले रांची समेत कई जिलों में हुई बारिश,मौसम हुआ सुहाना। Jharkhand Weather, झारखंड में मानसून के आने के अब तक कोई संकेत नहीं मिल रहे। राहत की बात यह है कि कई जिलों में बारिश के बाद तापमान में गिरावट आई है। Jharkhand Weather, मानसून के झारखंड में आने के कोई संकेत नहीं दिख रहे हैं। लेकिन मानसून के आने से पहले राजधानी रांची समेत कई जिलों में बारिश हुई। बारिश के बाद मौसम सुहाना हो गया। रविवार की रात को रांची के कुछ इलाकों में हुई बारिश के बाद सुबह ठंडी हवाएँ भी चलीं। आसमान में बादल छाए रहे। संताल परगना और कोल्हान प्रमंडल में भी हुई बारिश। उधर संताल परगना और कोल्हान प्रमंडल में भी कहीं कहीं देर रात को राहत की बारिश हुई। इसके बाद रांची समेत कई जिलों में सुबह आसमान में बादल देखे गए। सात बजे के बाद थोड़ी देर के लिए सूरज निकला, लेकिन फिर बादल की ओट में छिप गया। सुबह ठंडी हवाएँ चलने से लोगों ने राहत की सांस ली। रांची सहित झारखंड के आधा दर्जन जिलों का अधिकतम तापमान 40 डिग्री से नीचे आ गया है। संताल व कोल्हान में हुई बारिश पलामू प्रमंडल में चली लू। राजधानी का अधिकतम तापमान उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड पहुंचा। पलामू का अधिकतम तापमान चौवालीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रहा। पलामू प्रमंडल में आज भी जारी रहेगी लू। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले कुछ दिनों में इसके और गिरने का अनुमान है। केवल पलामू प्रमंडल में ही लू हीट वेव की स्थिति है। ये सोमवार को भी जारी रहेगी। इसके बाद वहां भी लोगों को लू से निजात मिल सकती है।
वैसे, राज्य में मानसून के प्रवेश के कोई संकेत अभी तक नहीं मिले हैं। रांची, जमशेदपुर समेत कई जिलों में हुई बारिश। रविवार की रात तक राजधानी रांची, जमशेदपुर, जामताड़ा, सिमडेगा, कुरडेग में अच्छी बारिश हुई। बारिश के बाद सोमवार 17 जून को सुबह का मौसम सुहाना हो गया। राजधानी का अधिकतम तापमान भी 40 डिग्री से नीचे चला गया। शनिवार को पलामू सबसे गर्म रहा। यहाँ का अधिकतम तापमान चौवालीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रहा। जमशेदपुर के तापमान में करीब चार डिग्री सेंटीग्रेड की गिरावट आई। यहाँ का तापमान भी उनतालीस डिग्री सेल्सियस के करीब रहा। गुमला, खूंटी, पाकुड़, सरायकेला, साहिबगंज, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम का अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा। गढ़वा, पलामू, चतरा में चल सकता है हीट वेव। मौसम केंद्र ने पूर्वानुमान किया है कि 17 जून को गढ़वा, पलामू और चतरा जिले में हीट वेव चल सकता है। अन्य जिलों के लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिलेगी। कहीं कहीं तेज हवाओं के झोंके के साथ साथ गर्जन और वज्रपात हो सकता है। 17 से 22 जून तक राजधानी और आसपास में कहीं कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। बारिश के कारण अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। आज 30 जिलों में गरज चमक के साथ बारिश, बिजली आंधी का अलर्ट, ओलावृष्टि की संभावना। मध्य प्रदेश में 20 से 25 जून के बीच भोपाल, इंदौर, जबलपुर और उज्जैन और 25 से 30 जून के बीच ग्वालियर चंबल में मानसून पहुँचने का अनुमान है। इस बार जून से सितंबर यानी चार महीने तक एमपी में 104 से 106 फीसदी तक बारिश की संभावना है। MP weather alert today. Madhya Pradesh में मानसून का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। संभावना है कि 20 जून से पहले कभी भी प्रदेश में मानसून की एंट्री हो सकती है। प्री मानसून की एक्टिविटी के चलते आज रविवार को 30 जिलों में बारिश, आंधी और बिजली का अलर्ट जारी किया गया है। कहीं कहीं ओलावृष्टि होने का भी अनुमान है। एमपी मौसम विभाग की माने तो ग्वालियर में सत्रह माइनस अठारह जून को आसमान में बादल छाने के साथ दिन के तापमान में एक डिग्री की कमी आ सकती है, जबकि रात का तापमान बढ़ेगा। इसके बाद उन्नीस माइनस इक्कीस जून को पश्चिमी विक्षोभ के असर से बादलों की आवाजाही शुरू होगी, जिससे दिन व रात के तापमान में कमी आएगी। इस दौरान कहीं कहीं बारिश की भी संभावना है। इसके बाद 21 जून से प्री मानसून एक्टिविटी शुरू होगी और बारिश का दौर चलेगा। इस दौरान अधिकतम और न्यूनतम तापमान में कमी दर्ज की जा सकती है। आज कहाँ बारिश, आंधी और लू का अलर्ट। एमपी मौसम विभाग के मुताबिक आज रविवार को छतरपुर, निवाड़ी, सिंगरौली, सीधी, रीवा, मऊगंज और सतना जिला में लू का अलर्ट। सिंगरौली, सीधी, रीवा, मऊगंज, सतना और उमरिया जिलों में रातें गर्म। सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, देवास, आगरमालवा जिलों में ओलावृष्टि और तेज हवाएँ। सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, देवास, आगरमालवा जिलों में ओलावृष्टि और तेज हवाएँ।
शहडोल, मैहर, सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, देवास, आगर मालवा, भोपाल, विदिशा, रायसेन, राजगढ़, नर्मदापुरम, बड़वानी, अलीराजपुर, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, शाजापुर, मंदसौर, नीमच, गुना, अशोकनगर, श्योपुर कला, छिंदवाड़ा, सिवनी, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, पन्ना, दमोह और सागर जिलों में बारिश 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएँ और ओलावृष्टि का अलर्ट। मंदसौर, हरदा, पूर्वी छिंदवाड़ा, दक्षिण बालाघाट और पश्चिमी बैतूल में गरज चमक के साथ मध्यम गरज 50 किलोमीटर प्रति घंटे तक की हवा के साथ साथ नीमच, रतलाम, खरगोन, सीहोर, खंडवा, ओंकारेश्वर, शाजापुर में बारिश। विदिशा, सागर, दमोह, सिवनी, मंडला, कटनी और दक्षिण नरसिंहपुर में बूंदाबांदी। ग्वालियर चंबल अंचल में बादल छाए रहेंगे। जल्द होगी मानसून की धमाकेदार एंट्री। एमपी मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि दक्षिणी पश्चिम मानसून में तेजी आ गई है। 20 जून तक इसके प्रदेश में पहुँचने का अनुमान है। अनुमान है कि यह डिंडोरी बालाघाट के रास्ते एमपी में दस्तक दे सकता है। इसके बाद अन्य हिस्सों में पहुंचेगा। 20 से 25 जून के बीच भोपाल, इंदौर, जबलपुर और उज्जैन और 25 से 30 जून के बीच ग्वालियर चंबल में मानसून पहुँचने का अनुमान है। इस बार जून से सितंबर यानी चार महीने तक एमपी में 104 से 106 फीसदी। झारखंड में मौसम का मिजाज बदलने से राहत। Jharkhand Weather, झारखंड में मौसम का मिजाज बदलने से लोगों को थोड़ी राहत मिली है। यह मिजाज शनिवार की शाम चार बजे से ही बदला हुआ है। इस बीच कहीं कहीं पर बूंदाबांदी भी हुई है। इससे लोगों को राहत भी मिली है। दूसरे दिन रविवार की बात करें तो हवाएँ चलने से उमस वाली गर्मी से कुछ हद तक राहत मिल रही है। चिलचिलाती गर्मी से झारखंड के लोग उफ करने लगे हैं। अब वे कुछ राहत चाहते हैं। झारखंड का तापमान भले ही कम है, लेकिन उमस वाली गर्मी का प्रकोप ज़्यादा होने से लोगों को ज़्यादा परेशानी हो रही है। दो दिनों में मानसून आने के आसार। अगले दो दिनों के भीतर ही मानसून के झारखंड में प्रवेश करने के आसार बने हुए हैं। इसकी घोषणा मौसम विभाग की ओर से 10 दिनों पूर्व ही कर दी गई थी। आज 30 जिलों में गरज चमक के साथ बारिश, बिजली आंधी का अलर्ट, ओलावृष्टि की संभावना। मध्य प्रदेश में 20 से 25 जून के बीच भोपाल, इंदौर, जबलपुर और उज्जैन और 25 से 30 जून के बीच ग्वालियर चंबल में मानसून पहुँचने का अनुमान है। इस बार जून से सितंबर यानी चार महीने तक एमपी में 104 से 106 फीसदी तक बारिश की संभावना है। MP weather alert today, Madhya Pradesh में मानसून का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। संभावना है कि 20 जून से पहले कभी भी प्रदेश में मानसून की एंट्री हो सकती है। प्री मानसून की एक्टिविटी के चलते आज रविवार को 30 जिलों में बारिश, आंधी और बिजली का अलर्ट जारी किया गया है। कहीं कहीं ओलावृष्टि होने का भी अनुमान है। एमपी मौसम विभाग की माने तो ग्वालियर में सत्रह माइनस अठारह जून को आसमान में बादल छाने के साथ दिन के तापमान में एक डिग्री की कमी आ सकती है, जबकि रात का तापमान बढ़ेगा। इसके बाद उन्नीस माइनस इक्कीस जून को पश्चिमी विक्षोभ के असर से बादलों की आवाजाही शुरू होगी, जिससे दिन व रात के तापमान में कमी आएगी।
इस दौरान कहीं कहीं बारिश की भी संभावना है। इसके बाद 21 जून से प्री मानसून एक्टिविटी शुरू होगी और बारिश का दौर चलेगा। इस दौरान अधिकतम और न्यूनतम तापमान में कमी दर्ज की जा सकती है। आज कहाँ बारिश, आंधी और लू का अलर्ट। एमपी मौसम विभाग के मुताबिक आज रविवार को छतरपुर, निवाड़ी, सिंगरौली, सीधी, रीवा, मऊगंज और सतना जिला में लू का अलर्ट। सिंगरौली, सीधी, रीवा, मऊगंज, सतना और उमरिया जिलों में रातें गर्म। सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, देवास, आगरमालवा जिलों में ओलावृष्टि और तेज हवाएँ। सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, देवास, आगरमालवा जिलों में ओलावृष्टि और तेज हवाएँ। शहडोल, मैहर, सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, देवास, आगरमालवा, भोपाल, विदिशा, रायसेन, राजगढ़, नर्मदापुरम, बड़वानी, अलीराजपुर, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, शाजापुर, मंदसौर, नीमच, गुना, अशोकनगर, श्योपुर कला, छिंदवाड़ा, सिवनी, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, पन्ना, दमोह और सागर जिलों में बारिश 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएँ और ओलावृष्टि का अलर्ट। मंदसौर, हरदा, पूर्वी छिंदवाड़ा, दक्षिण बालाघाट और पश्चिमी बैतूल में गरज चमक के साथ मध्यम गरज 50 किलोमीटर प्रति घंटे तक की हवा के साथ साथ नीमच, रतलाम, खरगोन, सीहोर, खंडवा, ओंकारेश्वर, शाजापुर में बारिश। विदिशा, सागर, दमोह, सिवनी, मंडला, कटनी और दक्षिण नरसिंहपुर में बूंदाबांदी। ग्वालियर चंबल अंचल में बादल छाए रहेंगे। जल्द होगी मानसून की धमाकेदार एंट्री। एमपी मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि दक्षिणी पश्चिम मानसून में तेजी आ गई है। 20 जून तक इसके प्रदेश में पहुँचने का अनुमान है। अनुमान है कि यह डिंडोरी बालाघाट के रास्ते एमपी में दस्तक दे सकता है। इसके बाद अन्य हिस्सों में पहुंचेगा। 20 से 25 जून के बीच भोपाल, इंदौर, जबलपुर और उज्जैन और 25 से 30 जून के बीच ग्वालियर चंबल में मानसून पहुँचने का अनुमान है। इस बार जून से सितंबर यानी चार महीने तक एमपी में 104 से 106 फीसदी।